हज़र सुलिमान अलिएश्लाम यह कसम है, हम इसको एमेशांस दे छोड़ेंगे, दुबारा नहीं आएंगे, तांक भी नहीं करेंगे झाल झाल पाकिस्तान के साथ कामना सदीगी नाजिए इस तरह में मौझूद हूँ इसलामबाद में गोल्डा शरीफ दर्बार के साथ किबला चामी साथ की रहाइश कापर और आज हमारा आने का यहां पे मकसद यह है कि दर्बार में और अदर मौझूद जो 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 जियारात हैं उनके बारे में जरा जानना और बहुत सारी चीज़े ऐसी हैं जिनके बारे में हमें यहां पे जानना है जो हवाई मखरूक हैं जिनात हैं इस तरह की जीज़े जिनके बारे में बहुत से लोगों का यकीन है भी और बहुत से लोगों का यकीन नहीं भी है उसके बारे में हम जाना है कि वाकी क्या वो एक्सिस्ट करते हैं में इस साथ इस तरह मौजूद है किला जामी साथ के परिसनल सेक्टरी तसवर अबास साथ जो के दर्बार के खादिम भी है वो में साथ मौजूद है क्योंकि उनका सारा बच्पन और सारा टाइम जहां पर गुज़र है तो उनोंने इन सारी चीज़ों को पर्सनल विटनेस भी किया और देखा भी है पहले तो मुझे आप ये बताईए कि ये जो जिन्नात की बारे में है ताजाता है कि वो नहीं है आपका पर्सनल एक्सपिरियंस इस चीज़ में क्या है जी बिसम लिए रुष्मान रुर्हीम सबसे पहले तो आपका बहुत शुक्रिया कामरान भाई जिन्नात के हवाले से आप बात कर रहे हैं जो लोग नहीं मानते मैं समझता हूं कि वो और रुर्ण मजीद फुरकान हकीम को नहीं मानते क्योंकि सूरा जिन में कुल ओहिया इलय्या अन्ना उस्तमा ये पूरी एक सूरा जिन जो है उनतीसा ँपा रहा है उसमें ये पूरी एक सूरत है तो फिर जब अज़ुन अबिलैससलाट अस्सालाम ने नबूत का ऐलान किया तो उस वक्त पूरी एक जमात अज़ुन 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 अस्सालाट अस्सालाम के पास हाजिर होई और आकर उनोंने इसलाम कबूल किया और उम्मत मुहम्दिया अल्यावा आलिही वसल्म में शामिल हो गए तो ये बात तो वाज़र है के जिनात का वजूद तो है जिन तो है और रही बात साहे की किसी पर साया हो जाता है या किसी को तकलीफ पहुंचाते है जो मुसल्मान जिनात होते हैं मेरा नहीं ख्याल कि वो किसी मुसल्मान अपने भाई को या किसी को नुकसान पहुंचाए वो नुकसान नहीं पहुंचाते हैं हाँ अलबता ऐसा होता है परानी कुतब में भी पड़ा है कि किसी ऐसी जंगल में चले गए या किसी पराने द्रक्त के पास चले गए जहां वो देखते नहीं है तो इनसान को खुद चूँ के बजार अपनी आँखों से वो देख नहीं पा रहा होता तो वहां से गुजर हो जाए या कहीं वहां पर बैठ जाए या बाद लोगों की आदत होती है किसी फलदार द्रक्त क होता है या चुड़ेलें इस तरह की चीज जी बिलकुल चुड़ेलें और जिनात जिनात के जमरे में सब भी आ जाती हैं चुड़ेलें भी आती हैं जिनात भी आते हैं जी सारी चीज़ें इसी के जमरे में आती हैं जिनात वाकर आशिक होती हैं नहीं इश्क वाली तो बात किसी के किसी ओरत के किसी उसमें बहुत हसीन है उस पे साया हो गया उस पे जिनाशिक हो गया यह कह चीज़े हैं नहीं यह बस लोगों की आजकल मनगरद बाते हैं और जो यह आमिल नुमा लोग होते हैं जो लोगों को अपनी तरफ ऐसे ही मटोर रहे होते हैं पैसे के लिए द भी ऐसा कोई जिकर नहीं आया यहां पे मुझे दर्बार किससे बताईए कि यहां पे दारे दो चीजें एक तो आपका सायवली बात हो कि जिसमें जिनात का असर आ गया और एक होते है जादू जो आपके जिनात का असर है वो तो उसका तो घर मैं परसनल खुद विटनेस हूं और उसके बाद चीज जो है वो वहीं चमर जाती है और फिर अपने जो बंद है जिसके उपर साय है वो खुद अपना नाम नी बलकर जिस जो होता है असल में हवाई बकलू को बोलता है जी असल में जो आप जादू की बात कर रहें जादू भी बरहक है तो जादू भी होता है लोगों के अपने शरीक के होते हैं कोई एक बंदा अगर आगे चल रहा है तो कोई उसको दूसरा देख नहीं सकता तो उस पर ऐसी खामखाद जैलिस होना शुरू कर दिया या इस तरह के बाते हैं जादू के लिए यहां पर जो अजरात आते हैं जितने भी जाहरीन आते है उनें भी तावीज दिये जाते हैं हमारे दर्बाज शीच से जो किबला पीर सहब का है यहां पे और वहां से तवीजात दिये जाते हैं और दौा किबला पीर सहब उनके लिए फरमाते हैं तो अगर अगर आगर अगर तबारक बताब चाहे तो उनकी यह मुश्किल भी हल हो अगर किसी को जिन का कोई मसला है कोई साया है तो वो दरबार शीप पर हाजर हो जाते हैं हज़रात तो हमारा जो किबला पीर साहब ने महां पर आदमी मिठाया हुआ है वो ही तख्ती जो आला हज़रत की अजासत से है तो उसके लिए जरूरी ये है कि यहां पर आना पड़ता है पहले तखती दिखाने के लिए किबला पीर साब से इजाज़त लेनी पड़ती है अगर कोई ऐसे बंदा आ जाएगा डिरेक्ट निजार शीप पर पहुंच जाए और तखती के लिए कहे तो वो असर नहीं होता उसके लिए जरूरी है कि उसे पहले यहां पर आना पड़ेगा किबला पीर साब के पास और किबला पीर साब उसको इजाज़त देंगे पिर वो आदमी जो दर्बार्शी पर बैठा है वो तखती दिखाएगा वो आला हज़रत का जैसे मैंने बताया कि तावीज लिखा हुआ है वो देखता है उसका आक्स अगर कोई ऐसी हवाई चीज हो और en ऱरतेंत मेरे लिखाद के उसके तावीज के बरकत से व निकल जाती है चली जाती रफ़धफ़ा हो जाती है अगर कोई बिमार हो ज्यादतार ऐसा भी होता है को लोग अक्सर वुश्तर यहां पर आते हैं उनमें आप ऐसे समझ तो उसमें से दस की रेशो जो है वो जिनात की होती है बकाया बिमार होते हैं नफसियाती अमराज होती है इस तरह का उनके साथ मस्टला होता है तो अल्लागे फजल से वहां पर अगर वो जाएं और किसी के साथ जिन हो तो तो तख्ती देखने से वो रफदफ़ा हो जाता है रफदफ़ा किस तरह होता है उसको मतब अगर कोई बहुत जाला तंग करने वाला हो तो उसको मतब आप लोग कैद करते हैं उसको निकालते हैं क्या करते हैं कैद नहीं किया जाता उसको बस तख्ती दिखाई जाती है और तख्ती दिखाने के बाद उससे वादा वहीद लि की कसम है हम इसको हमेशास्ते छोड़ेंगे दोबारा नहीं आएंगे तंग भी नहीं करेंगे अजरसुलिमान अलाइसलाम की कसम है हम इसको हमेशास्ते छोड़ेंगे दोबारा नहीं आएंगे तंग भी नहीं करेंगे तो अगर वो मुसल्मान हो मानने वाला हो तो वो वाकिय ही यह कहता है कि ठीकि जी मैं एंदा यहां पे इनको तंग नहीं करूँगा इस बंदे से मेरा फ़दफा हो जाता है مسلمان نہ ہو تو مسلمان نہ ہو تو اس کے لئے ذرا مشکل ہوتی کیونکہ مسلمان تو چھڑخانی میں آگے آگے رہتے ہیں تو پھر وہی ہے کہ تویزات وغیر اس کو دیے جاتے ہیں اس کی برکت سے پھر اللہ تعالیٰ کی مہربانی سے وہ بھی دور ہو جاتا ہے فنہ کرنے کا لفظ آتا ہے بہت زیادہ کہ ہم نے فنہ کر دیا کیونکہ جنات کو تو ذارہ جو ہم نے سنے کہ이 آگ میں جلایا جاتا ہے کچھ اس طرح کہے انہیں ختم کرنے کے لئے ऐसी बात नहीं है जी, कि ये भी जनात की भी एक मखलूख है, तो जिंदगी और मौत अल्ला तबारकवताला के हाथ में है, ना कोई बड़े से बड़ा पीर किसी को फना नहीं कर सकता, जब तक अल्ला तबारकवताला की अपनी मनशा होती है, वो इनसान को भी मौत देगा, व प्रिंदों को भी देगा जानवारों को भी देगा सब चीज़ों को ये तो अपने हाथ में कोई अगर ये दावा करता है तो मैं समझता हूँ कि जूटा दावा करता है कि मैं इस चीज़ को फना कर दो क्योंकि मखलूक है तो मखलूक को कोई इंसान फना नहीं कर सकता भी मैं कुछ नहीं करता, मैं जो कुछ करना है, अल्ला तबारक बताला नहीं करना है, मैं भी तुम्हारी अर्जी और तुम भी अपनी अर्जी, अल्ला तबारक बताला की बारगाह हमें पेश करो, अल्ला तबारक बताला महर्बानी फर्मा रेक। कभी कोई ऐसा वाक्या यहां पे पेश आया कि किसी का जिन निकालते वे या उसको रफ़ा रफ़ा करते वे मामला एको वो जो निकाल रहा हो उसकी तरफ आया हो या किसी को तकलीफ पहुंचाई हो नहीं कभी बयसानियों अलहम्दुल्ह कभी बयसानियों